दोस्तों अगर आप mxtakatak पर अपने एमएफसी वाले एप्लीकेशन में जाते हो तो आपको तीन चीज़ें दिखती होंगी। पहला welcome to moj creator, दूसरा well begun is half done and तीसरा जो सबसे ज़्यादा लोगों को दिखता है वो है hold on tight. ये तीनों क्या है एंड इन तीनों का मतलब क्या है और ये हटते कैसे हैं और इन सब से हमें क्या फ़ायदा है क्या घाटा है, सारा चीज़ बात करने वाले हैं हम इस वीडियो में। इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे कि आखिर इन तीनों चीज़ों का मतलब क्या है। तो बिना किसी देरी के चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। लेकिन उससे पहले यार अगर आप चैनल पर नए हो तो यार सब्सक्राइब जरूर कर देना, वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा एंड अभी हम शुरू करते हैं अपना वीडियो। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं जो सबसे कम लोगों का भी आ रहा है वो है welcome to moj creator. जैसा कि आपको बगल में दिख रहा होगा, इधर या इधर किधर भी दिख रहा होगा, तो आपको यहाँ पर अपनी एमएफसी वाले फॉर्म में आप जाते होगे तो वहाँ पर आपको दिख रहा होगा welcome to moj creator, ठीक है। अब इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि आपका सिलेक्शन हो चुका है एमएफसी में, आप एमएफसी के थ्रू mxtakatak पर अब अर्निंग कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पर जैसा भी ये किया गया है welcome to moj creator, काफ़ी लोगों को अभी तक मिनट्स मिलना स्टार्ट नहीं हुए हैं, लेकिन कुछ दिनों के बाद आपको मिनट्स मिलना स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर इसका मतलब होता है कि welcome to moj creator means अब आपकी अर्निंग स्टार्ट हो जाएगी mxtakatak या takatak by moj के तरफ से, ठीक है। अब हम ना बात करते हैं सेकेंड नंबर जो काफ़ी कम लोगों का आ रहा है लेकिन बहुत सारे लोगों का आ रहा है, will begin is half done. तो यहाँ पर आप बगल में देख सकते हो इसमें क्या लिखा रहता है, इसमें लिखा हुआ रहता है कि आपको चौदह दिन वेट करना है, पंद्रह दिन वेट करना है, सोलह दिन वेट करना है, तीस दिन वेट करना है, कुछ इस तरीके का बताया जाता है, ठीक है। तो अब इसका मतलब क्या है? तो इसका मतलब ये है कि आपकी जो mxtakatak या takatak by moj की जो भी आईडी है उसे एक बार चेक कर लिया गया है और उसमें कुछ कमियाँ रह चुकी हैं, ठीक है। मतलब उसमें कोई कमी हो चुकी है और वहाँ पर वो आईडी को अभी रिजेक्ट कर दिया गया है। फिर से आपको यहाँ पर उतने दिन बाद आपकी आईडी को चेक किया जाएगा, तब तक आप उन गलतियों को सुधार सकते हो, ठीक है। तो will begin is half done मतलब कि आपकी एक बार आईडी चेक हो चुकी है और उतने दिन बाद फिर आपकी आईडी चेक होगी, और अगर फिर से आपका चेक नहीं होता है और फिर से अगर आपका रिजेक्ट हो जाता है तो यहाँ पर आपका आईडी पूरा बर्बाद हो जाएगा, ठीक है। मतलब कि आपका आईडी का फिर कभी सिलेक्शन नहीं होगा। तो यहाँ पर दोस्तों आप चिंता मत कीजिएगा क्योंकि सारा चीज़ मैं आपको इस चैनल पर बता देता हूँ। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके रख लीजिएगा। आपको कौन सी गलतियां नहीं करनी है, क्या करना है, सारा चीज़ मैं बताऊंगा इस वाले वीडियो में, ठीक है। अब हम बात करते हैं सबसे ज़्यादा main problem hold on tight. अब इसका मतलब क्या है? काफ़ी लोग यहाँ पर पंद्रह दिन बीस दिन इस तरीके के दिन हो चुके हैं लोगों का, लेकिन अभी तक काफ़ी सारे नाइन्टी परसेंट लोगों का अभी तक सिलेक्शन नहीं हुआ है, ठीक है। और mxtakatak की जो टीम है वो डेली कम से कम पाँच हज़ार से छः हज़ार लोगों को सिलेक्ट कर रही है, एमएफसी में सिलेक्ट कर रही है, ठीक है। और वो अर्निंग स्टार्ट भी कर रहे हैं। तो यहाँ पर आखिर नाइन्टी परसेंट लोग ऐसा क्या कर रहे हैं जिनका आईडी, जिनकी वजह से उनका होल्ड ऑन टाइट पर है। सबसे पहली बात कि एमएफसी पर अभी काफ़ी सारे लोगों ने यहाँ पर फॉर्म फिल किया है, ठीक है। और काफ़ी सारे लोगों ने जब फॉर्म फिल किया तो वहाँ takatak by moj की यहाँ पे जो टीम है वो काफ़ी ज़्यादा कोशिश करती है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग को सिलेक्ट करें हम, लेकिन वो ज़्यादा से ज़्यादा कितने लोगों को सिलेक्ट कर पाएंगे एक दिन में, दस हज़ार, बारह हज़ार और यहाँ पर हंड्रेड मिलियन डाउनलोडर है MX takatak के, उनमें से कम से कम चार से पाँच मिलियन मतलब चार से पाँच करोड़ लोगों ने तो आराम से भरा होगा, मिनिमम का मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा तो कम से कम दस बीस करोड़ लोगों ने भर दिया होगा, भले वो कैसी भी वीडियोस बनाते होंगे। तो यार आप समझ सकते हो कि कितना ज़्यादा यहाँ पे टाइम लगता है एक आईडी को चेक करने में। और ये क्या करते हैं, आपकी आईडी को हर बार चेक करते हैं कि आपकी ये वीडियो सही है या नहीं, ये वीडियो पर आपने कुछ गलत तो नहीं किया, आपका बायो अच्छा है या नहीं, आपका जो फेस है वो अच्छा है या नहीं, आपका फेस जो है आपकी वीडियो से मैच कर रहा है या नहीं, और ऐसी बहुत सारी चीज़ों का ध्यान रखकर वो चेक करते हैं, ठीक है। तो ज़्यादा से ज़्यादा ये पाँच से दस हज़ार लोगों को प्रत्येक दिन सिलेक्ट करते हैं और इनकी बहुत बड़ी टीम है, ठीक है। तो होल्ड ऑन टाइट अगर है आपका तो आप चिंता मत कीजिए, आपको बहुत जल्द सिलेक्शन हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर होल्ड ऑन टाइट मीन्स अभी तक आपका आईडी चेक नहीं किया गया है, आपका आईडी कभी भी चेक किया जा सकता है और आपको कभी भी सिलेक्ट कर लिया जा सकता है, ठीक है। तो होल्ड ऑन टाइट के लिए आप चिंता मत कीजिएगा। इसके लिए मैंने दो वीडियोस अपलोड भी किए हैं कि ये कैसे हटता है, क्या होता है। एंड यहाँ पर होल्ड ऑन जो टाइट है, मतलब होल्ड ऑन टाइट जो लिख रहा है, उससे आपको कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है, ये बहुत ही जल्दी हट जाएगा आपकी आईडी से। सिर्फ आपको डेली वीडियोस अपलोड करने पड़ेंगे, आप कम से कम डेली एक वीडियो ज़रूर अपलोड करना, ठीक है। और यहाँ पर आपका होल्ड ऑन टाइट हट जाएगा। एंड होल्ड ऑन टाइट हटाने के भी मैंने काफ़ी सारे तरीके बताए हैं। MX takatak को आप मैसेज कर सकते हो, डायरेक्ट उनकी टीम से बात कर सकते हो, सारा चीज़ आप कर सकते हो, ठीक है। एंड दोस्तों ये सारे तरीके मैं और भी आगे लाता रहूँगा, तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। और मिलता हूँ ऐसी कोई नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।